नमस्कार मैं हूँ लालचन सोनी आसोबा टाइमस में आप सभी का स्वागत है दुखदाई खबर बना रशे आ रही है पुल गिनने से 15 लोग की मौत 12 लोगों की घायल होने की आसंका मोधी घटना में दुखी योगी वारणसी पहुंचे पधनमंतरी स्री नर्ण मोधी घटना का गहरा दुख जताया उनने सीयम योगी से बात कर घटना की जानकारी ली बीच में मुखमंतरी योगी अदितनन्त को देर पहुंचने पर बनारस पहुंचे मुखमंतरी ने परजि पुल्क की सेट्रिंग के लिए बने ओजनी पिलर की नीची रोड बेज बस बलोरो समेत कई दो पहिया वाहन दब गए एक दरजन से अधिक वाहनों की मंडलिये अस्पताल बियेच्चु के ट्रामा संटर भर्वती कराये गया है रहतकार के लिए सेना के जवान और NDRF की टीम लगी हुए है वहीं पर राश्पती अमरनात को अमरनात कोबिंद उप राश्पती बेंकेरे नाडूर पीम नरिनमोदी फुल्क हासे पर सोग ब्यक्त किया है निर्माना धिन फ्लाय ओवर के नीचे के कारणों की जाज करने और इस सम्मन्द में एक विश्थिद रिपोर्ट देने के लिए मुखमती ने APC RP Singh को अगवाई में तीन सदस्य जाज समीती बनाई गई है 48 घंटे में जाज रिपोर्ट तलब की गई है सियम ने डिप्टी सियम केशो कुमार मौरिया स्वास्त मंत्री सिधार्थ नास सिंग और राजमन्ती डाक्टर नील कंठ तिवारी को ततकारिन मौके पर भीजा गया है वहीं पर हो रही इस पर कई कारवाईयों पर भी स्वामेदना हो रही है कि यहां पे जो है वारण सी कैंट फ्लाई ओबर हासे में पनारस जीला पसासन में सेतु निगम की गाजी पुर यूनिट अपसरों और करमचारियों पर गैर इरादतन हत्या का मुकदम दर्ज किया जाएगा यहीं यूनिट पुल बना रही है जाँच बढ़ाने के नाम पर अपसरों और करमी मुकदमे में नामजद किये जाएगे मुकमंत्री योगी अधित्यानंद वारा गठेत उचस्तरी समेती तड़के घटना अस्तर पर पहुंची और जाँच सुरू कर दी गई है मंगरवा साम कैंट फ्लाइ ओबर को दो बीम गिरने से कई वहां दब गए थे पंदरा लोगों की मौत हो गए थी जबकि बारा गंभीर रूप से घायल हो गए थे बुदवार भर में तीन दिवसे कमेटी ने पघटना अस्तल का दोरा किया और जाँच के लिए बीम के नमोने दिये गए हैं इनी जाच के लिए आयाइटी रूड़की को भेजा गया है कमेटी के सदसों ने उत्तर परदेश राज सेतु निगम के अफसरों को तलब कर सरकिट हाउस में पूस्ताच की निलंबित कर दिये गए अधिकारियों को भी बुलाया गया है निलंबित होने वाले मुख परियोजना प्रवंधक एस्टी तिवारी परियोजना प्रवंधक के आर सूदन और आई राजेश कुमार जेई लालचन सामिले कमेटी की रिपोर्ट 48 गंटे के भीता सियम को सौपनी है सेतु के पत्र भी दिये गए थे रूट डायवर्ट करने के लिए पुलिस ने सेतु निगम के अगरा पर ओबर के नीचे रूट डायवर्ट नहीं किया था अगर पुल के नीचे आना जाना बंद होता तो जाने बस्च गई थी सेतु निगम के एमडी रंजन मित्तल ने यातायात पुलिस को भेजे गए पत्र की प्रकिरिया मीडिया को दिखाई है उन्हें का हाल ही में अपने अधिकारियों के लापरवाईस भी सुरुकार किया है मजिस्टेट जांच की रूपोर्ट शौपी जा रही है एडियम रामेश्वा राम मिस्र ने श्री मजिस्टेट जांच के आदेश दिये हैं एडियम बित्र यों राजिस्वा मनोह राय ने जांच शुरू कर दी है उन्हें जांच रिपोर्ट शुरू गुरु आर्था वारसी में सेतु निगम के अगरा पर भी पुलिस ने फ्लाइ ओबर नीचे रूट डायवेड नहीं किया था M.D. रंजन मित्तल ने कहा है कि यह डायवेड अगर होता तो इस तरह से जो है दुरुखटनाय नहीं होती और इस तरह से उन्होंने मीडिया को भी दिखाया पत्र में कहा कि मैंने जो है ट्राफिक पुलिस को डायवेड करने के लिए यह पत्र दिया था